जय माता दी दोस्तों, स्पिरिचुअल ध्यान चैनल में आप सबका स्वागत है। आशा करता हूँ कि सावन का महीना आपके लिए बहुत अच्छा हो, आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें। आज मैं आप लोग के लिए थोड़ा जानकारी का विषय लेकर आया हूँ कि साधना जब अपन करते हैं तो साधना में आसन व उसका कीलन और उत्कीलन क्या होता है। हम साधना करने बैठ गए, साधना करने के बैठने के बाद आपने पहले या बाद में जो भी आपके गुरु आज्ञा के अनुसार आपने अपना आसन तो कीलित कर लिया, लेकिन क्या उठने के पहले आप उसे कीलित करते हैं? सबसे बड़ा प्रश्न। साधना सफल क्यों नहीं होती? जैसे साधना आपने की तो साधना को कभी नंगी धरती पर ना करें। हो सके तो आप, अगर आपके पास कुछ भी कपड़े या फिर आसन ना हो तो आप उसमें क्या करें, फूल रख लें, एक दो फूल रखें, उसके ऊपर बैठकर साधना करें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो सबसे ज़्यादा आपको साधना में विलंब होगा। आसन का संभव ना हो तो सच में एक दो फूल रख लें, साथ में एक दो फूल के ऊपर बैठें। जैसे आप मान लीजिए काला आसन आपको चाहिए तो उससे मिलते जुलते रंग का, वर्ण का आप फूल रखकर बैठ सकते हैं। तो फिर उसके बाद साधना आप आरंभ करें। साधना कोई भी हो, बिछाने से पहले धरती पर गोबर लीप लें अगर तो बहुत अच्छी बात है, या सादे पानी से धोकर उसमें वहाँ पर अच्छे से पोछा लगा लें, है ना, फिर आप उसके ऊपर बैठकर साधना करें। आसन में बिठा करके अपनी सुरक्षा, मतलब एक्चुअली क्या होता है कि आप शमशान में भी जा रहे हैं साधना करने, आप शमशान में जब बैठ रहे हैं तो आप वहाँ पर उपद्रवी शक्तियाँ जो हैं आपकी, है ना, क्योंकि अब आप तो ज़मीन पर बैठे हैं, अगर सामने वाला भी ज़मीन से ही आएगा चलकर, तो वो आसन जो आपका एक लेयर होती है जो आपको ज़मीन से नीचे नहीं टच होने देती, वो लेयर आपको उपद्रवी शक्तियाँ, मतलब जो जैसे आप भैरव सिद्धि करने बैठ रहे हैं या कोई भी शक्तियाँ कर रहे हैं शमशान में, तो ऐसा नहीं है कि सीधे माँ काली को आपने पुकारा तो माँ काली शमशान से, माँ तारा शमशान से, माँ छिन्नमस्ता, माता मरी या कोई भी देवी शमशान की चलती आ जाएगी, शाकनी डाकनी पिशाचनी नहीं चलती आएगी। वो एक्चुअली क्या होता है कि उसके पहले चरण बाय चरण, हाँ, चरण दर चरण जो उसकी निम्न कोटि की शक्तियाँ हैं, प्रेत, दानव, मशान, ये सब जो गण हैं उनके, बाबा भैरव के गण, फिर बाबा भैरव, फिर शाकनी डाकनी पिशाचनी दे, उनकी उपदेवियाँ, फिर देवियाँ, सहायक, ये सब उनके जो द्वारपाल, वो उसके बाद वो आएंगे। वो भी दर्शन देना उनका बहुत मुश्किल होता है, सालों लग जाते हैं लोगों को।
तो वो उपद्रवी शक्तियों से, वो नकारात्मक ऊर्जाओं से वो आपको बचाते हैं। वो उस कारण से आपको फिर उस आसन को कीलन करना पड़ता है, जो आपके और ज़मीन के बीच, धरती के बीच एक लेयर, एक प्रोटेक्शन लेयर बना रहा है। उसका आसन में मंत्र कीलत उत्कीलन करके आप उसे कर सकते हैं। कई लोग, जैसे मैं इसका एक शाबर मंत्र बताना चाहूँगा, जो कई लोग नॉर्मल सब शाबर मंत्र इसका देते हैं। दाएँ बांधे, बाएँ बांधे, ऊपर बांधे, नीचे बांधे, है ना, चारों दिशाएँ बांधे, आप बांधे, चाप बांधे, आँख, कान, नाक बांधे, हाथ बांधे, पाँव बांधे, शत्रु का सारा शरीर बाँध। ये आपने मंत्र सुना होगा काफ़ी बार। लोग इससे आप क्या करते हैं, आसन का और खुद कीलन करते हैं। अब आसन का तो कीलन हो गया, लेकिन खुद की बॉडी का कीलन कैसे होगा? बॉडी का कीलन करने के लिए आपका जो गुरु मंत्र होता है, गुरु मंत्र से बड़ा कुछ भी नहीं होता। ये ये नॉर्मली मैंने जो शाबर मंत्र अभी बताया, लोग कई बार ऐसे ही यूज़ करते हैं। अब इसके अलावा ये जो मंत्र बोलते हैं तो उसको आप क्या चाकू से चक्कर लगा करके चारों ओर बाँध देते हैं। ये मंत्र कारगर है, शाबर है, कारगर है, ये नहीं है कि शाबर कारगर नहीं होते, बहुत कारगर होते हैं। परंतु इसके अलावा भी मेरे पास ऐसे कई संस्कृत हैं, डाबर मंत्र हैं, जिसमें और जल्दी काम हो सकता है। तो उसमें और पूरा आपने चक्कर लगा लिया। चक्कर लगाने के बाद उस ना घेरे को जब तक साधना नहीं होती, ना तोड़ कर जाना है, ना छोड़ कर जाना है, ना चाकू से काटना है, वो लक्ष्मण घेरे की तरह होता है जो साधक को बचाए रखता है। अब जैसे वशीकरण अपन कर रहे हैं, है ना, तो उसमें अब अपन बोलते हैं आसन कौन सा लें, है ना। अब वशीकरण का इस यहाँ पर गलत अर्थ मत निकालिएगा, वशीकरण हमेशा शत्रुओं के लिए किया जाता है, है ना। और जिससे आँख लगी हो, मतलब आँख आपका नज़र मिलाप रह चुका हो, नहीं तो ऐसे तो आलिया भट्ट, है ना, श्रुति हसन, इन सब का हीरोइनों का वशीकरण होना चाहिए। तो वशीकरण जब किया जाता है तो मेढक का चर्म आसन हो गया। आकर्षण अगर आप कर रहे हैं किसी का वशीकरण में तो मृगासन हो गया। उच्चाटन अगर कर रहे हैं तो ऊँट के चमड़े का मारण हो गया अगर, तो काले ऊनी कम्बल का, है ना। जैसे अन्य कर्मों के लिए आप अगर उसके अलावा अन्य कर्म कर रहे हैं कुछ भी, तो आप क्या कुशा का सर्वश्रेष्ठ आसन लेंगे। आसन में, कर्म में प्रत्येक कर्म अलग-अलग होते हैं और हर कर्म में अलग-अलग माला होती है और माला का बहुत महत्व होता है। अब माला जैसे आप वशीकरण में कौन-कौन सी माला ले सकते हैं, तुलसी हो गई, रुद्राक्ष हो गई, स्फटिक हो गई, हाथी दांत हो गए, मूँगा हो गई, शंख, सीप, चंदन, कमलगट्टा, गधा, भेड़, इन सब के दांतों की मालाएँ बहुत सारी आती हैं, उस माला का यूज़ होता है। आकर्षण में हाथी दांत की माला सर्वश्रेष्ठ है। आकर्षण जैसे आप किसी का कर रहे हैं तो हाथी दांत की माला हो गई। जितने भी हल हर अलग-अलग कर्मों की, जैसे अपन आप बोलते हैं ना कि लक्ष्मी लक्ष्मी के लिए आप क्या कामना सिद्धि के लिए आप कमल गट्टे की माला सबसे अच्छी होती है, सबसे बेस्ट माला है। रुद्राक्ष की माला, सरस्वती साधना, मूँगे की माला, ये सब ऐसे बहुत सारी मालाएँ होती हैं। मालाओं के प्रयोग व क्रम होते हैं। अब माला में दानों की संख्या क्या होती है? है ना, दानों की संख्या मतलब जो आप माला चलाते हैं तो माला को चलाना किस तरीके से है, माला कैसी रहेगी। अब आसन तो अपन ने सीख लिया कि आसन कैसा रहना चाहिए, तो माला प्रत्येक कर्म के अनुसार क्या दानों की संख्या एक निश्चित की गई है। जैसे 108, 108 सर्वश्रेष्ठ माना गया है। मोक्ष प्राप्ति के लिए 25 माला, है ना, 108 माला की 25। अब इसमें माणिक जो स्वार्थ रहता है उसमें होना चाहिए, ठीक। अब स्वार्थ सिद्धि मतलब खुद की मनोकामना पूर्ण के लिए 27 माला, धन की प्राप्ति के लिए 30 माला, प्रेम का प्राप्ति के लिए चौवन, फिफ्टी फोर, है ना, सर्व कार्य सिद्धि के लिए 108 माला बहुत अच्छी मानी गई है। तो एक्चुअल में क्या 108 जो अपने पूरे बॉडी के चक्र होते हैं उस आधार पर मालाएँ काम करती हैं। किंतु शिव ने बताया कि दो जो अपने छः चक्र होते हैं जिसमें से चार बाहर दो और ऊपर, तो उनके आधार पर वो तो बहुत उच्च कोटि के साधक और योगी जो रहते हैं वो सब ये चीज़ करते हैं। तो 108 रखने पर भी एक वैज्ञानिक एक आधार माना गया है। जैसे इस आधार पर अगर जाने तो ऋषि मुनि जितने भी साधना करते थे उसका अगर देखा जाए तो क्या है, जैसे सूर्य जो होता है खगोलीय व्रत आप उसका देखें तो 360 डिग्री पूर्ण करता है, जिसकी संख्या दो लाख सोलह हज़ार करोड़ होती है, है ना। छः छः मास उत्तरायण और छः मास दक्षिणायन होते हैं, है ना। ये एक साइंटिक साइंटिफिकली फैक्ट बता रहा हूँ मैं उसका कि क्या होता है। और जिसके एक वर्ष में एक आयन में दो भाग से लेकर एक लाख आठ हज़ार आता है। गणित गणित की जो पद्धति होती है अंत में शून्य को लगाकर 108 शेष बचती है। इस कारण से ऋषि मुनि जितने भी माणिक ने बनाया है तो माणिकों ने 108 निर्देश उसके बना दिए गए। जितने भी कामना पूर्ण हैं 27, अभिचार कर्मों के लिए 15, तांत्रिक कार्यों के लिए 108 माला ही की जाती है, है ना। अब ये बात सबसे नेक्स्ट जो चीज़ आती है, माला का डोरी और योनि का ध्याना, है ना। मतलब डोरी योनि का ध्याना होता ये है कि जो माला में डोर कैसी रहेगी, धागा कैसा रहेगा। तो शांति क्रम में जैसे पदम, आकर्षण में घोड़े की पूंछ, मारण में मनुष्य के बाल और अन्य कर्मों में कपास, ये सब चीज़ें बहुत आगे आती हैं और बहुत अच्छी। ये ऐसा भी नहीं है कि आ, मिलती ना हो, अवेलेबल ना हो, ये हर जगह अवेलेबल हो जाती हैं।
तो आपको ये जानकारी कैसी लगी ये ज़रूर बताएँ और जितना हो सके इस वीडियो को फैलाएँ, अंत तक फैलाएँ। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। आपको कोई भी तंत्र चर्चा करनी हो, मंत्र चर्चा करनी हो, इस चीज़ का कोई पैसा नहीं है, कोई भी पैसा नहीं है। आप हमारे संपर्क कर सकते हैं नंबर पे। साधनाओं के लिए भी आपको अगर साधना चाहिए हैं तो पैसा मत दीजिए, अनुष्ठान का सामान ज़रूर भेजें और आप साधनाएँ ले सकते हैं। जय माता दी।